नमस्कार दोस्तों, हिंदी चेसबेस इंडिया चैनल पर मैं niklesh जैन आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, बेहद ही बड़ी खबर आ रही है बुखारेस्ट रोमानिया से, जहां पर ग्रैंड चेस टूर के रैपिड एंड ब्लिट्ज मुकाबले शुरू हो चुके हैं। और बड़ी खबर यह है कि भारत के Viswanathan Anand जी ने पहले ही राउंड में जो रशिया के बेहद इस समय बड़ा नाम माने जा रहे हैं आर्टेमीव व्लादिस्लाव, जिन्होंने जिब्राल्टर मास्टर टूर्नामेंट जीता था इस साल, आपको याद होगा, और वर्ल्ड टॉप 10 में भी जगह बनाई थी, उनको हरा करके काले मोहरों से बेहतरीन शुरुआत की है। मैं आपको बता दूं कि इस टूर्नामेंट में कौन कौन खेल रहा है, आप देख ही सकते हैं। वेस्ली सो, मामेदरोव, कार्याकिन खेल रहे हैं, करुआना खेल रहे हैं, अरोनियन खेल रहे हैं, अनीश गिरी, आनंद, आर्टेमीव व्लादिस्लाव, और आप देख सकते हैं कि काफ़ी बड़े बड़े नाम, वियतनाम के खिलाड़ी, शीर्ष खिलाड़ी वहाँ पर नजर आ रहे हैं आपको, और यूक्रेन के खिलाड़ी आपको कोरबो, एंटोन कोरबो नजर आ रहे हैं। तो काफ़ी सारे बड़े नाम यहाँ पर हैं। और बड़ी बात यह कि Viswanathan Anand जी ने जीत के साथ, और वो भी बेहद शानदार जीत के साथ शुरुआत की है आज के मैच की। आइए देखते हैं कैसा है उनका मुकाबला। जस्ट अभी कुछ 15-20 मिनट पहले ही मुकाबले खत्म हुए हैं और मैं ये आपके लिए वीडियो लेकर के आया हूँ। नाइट F3 से शुरुआत की यहाँ पर आर्टेमीव व्लादिस्लाव ने। ओके, आनंद ने जवाब दिया D5, more standard है, लाइन है। नाइट F3 D5, black से थे आनंद, व्हाइट से आर्टेमीव व्लादिस्लाव। G3, तो ऐसा किंग्स इंडियन टाइप का सेटअप, खैर G3 से अभी स्पष्ट नहीं क्योंकि आगे क्या स्ट्रक्चर लेंगे, बट कुछ ऐसा ही था। C5 खेला आनंद ने, बिशप G2, and अब आप यहाँ देख सकते हैं कि नाइट F6, ये ऑलमोस्ट किंग्स इंडियन जो अटैक है उसमें कन्वर्ट हो चुका है व्हाइट से, लेकिन व्हाइट ने जो वेरिएशन इसमें चूज किया वो उस पर हम आगे नजर डालते हैं। तो bishop G2, knight F6, castle और G6, D4 खेला यहाँ पर। और D4 अगर आप डाटाबेस में जाएंगे तो आपको किंग्स इंडियन अटैक में इस पोजीशन के साथ बहुत ही रेयर गेम मिलेंगे, करीब 100 गेम मिलेंगे। अच्छा, यहाँ पर यह जरूर है कि आनंद और नाकामुरा के बीच एक मुकाबला हुआ था और उस मुकाबले को थोड़ा सा यहाँ तक फॉलो कर रहे थे मेरे ख्याल से Artemiev Vladislav. Okay, D4, Anand ने खेला c into D4, knight into D4, bishop G7, knight B3 and knight C6। यहाँ पर खेला नाइट C3, तो एक और पीस निकाला। आनंद ने खेला E6, definitely D5 को यहाँ पर स्ट्रेंथ करना होगा, सपोर्ट करना होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट तीन अटैक जो है वो D5 की तरफ यहाँ पर क्लियर है, तो D5 के पॉन को सपोर्ट नॉर्मल करना होगा। ओके, A4। अब यहाँ पे एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि माइनॉरिटी पॉन अटैक के जरिए खेलने की तैयारी थी। अच्छा, आनंद और नाकामुरा के बीच जो मैच हुआ था उसमें नाकामुरा ने खेला था E4, फिर आनंद ने खेला था D4 और इस तरह से मैच आगे गया था। तो यहाँ से जैसे ही आर्टेमीव व्लादिस्लाव ने A4 खेला, यहीं पे बता दूं कि आज तक हिस्ट्री में अगर आप डाटाबेस में जाएंगे तो आज तक सिर्फ 2 गेम खेले गए हैं यहाँ पर। ओके, आनंद ने यहाँ पर खेला कासल, और A5 खेला यहाँ पर आर्टेमीव व्लादिस्लाव ने। तो एक्चुअली में ये साफ नजर आ रहा था कि आर्टेमीव की यहाँ पर तैयारी थी कुछ, मतलब इस लाइन की उन्होंने तैयारी की थी। मुझे ये नहीं पता कि आनंद की कितनी तैयारी थी और आने वाली चालों में आपको ये पता लगेगा। आनंद ने यहाँ पर रुक E8 खेला जो कि नॉवेल्टी है, मतलब इससे पहले इस पोजीशन को नहीं खेला गया। बट जिस तरह से थोड़ा सा तेज खेल रहे थे आर्टेमीव व्लादिस्लाव, ऐसा लग रहा था कि उनकी तैयारी है यहाँ पर। और आने वाली कुछ चालें जो है वो बेहद महत्वपूर्ण है कि आनंद कैसे इस बिशप का यूज करेंगे और इस बिशप का यूज वाइट कैसे करने वाला। फिलहाल है white to move. Okay, white ने खेला यहाँ पर रुक E1, आनंद ने खेला एक प्रकार से वेट कर रहे हैं कि आप इस बिशप को रखिए कहीं या कुछ तो इस स्ट्रक्चर पर हलचल करिए। पर आनंद भी एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी, जो उनका एक्सपीरियंस है, आनंद ने यहाँ पे सिंपल खेला रुक B8, एक और पीस को इम्प्रूव किया, क्योंकि आप ये भी देख सकते हैं कि बिशप चूंकि G2 पर है और किंग्स इंडियन अटैक है, साइड से कौन आ रहा है, तो डेफिनेटली इस डायगोनल पर कभी ना कभी जो है प्रेशर पड़ेगा। ओके, जवाब दिया बिशप F4, और अब यही तैयारी थी और मुझे लगता है यहीं पे जो वेरिएशन खेलने की कोशिश की आर्टेमीव व्लादिस्लाव ने, आनंद ने अपने एक्सपीरियंस से उनको पीछे छोड़ा। कैसे आप देखेंगे, आनंद ने जवाब दिया E5, Vladislav ने खेला बिशप G5। अब आप देख सकते हैं कि D4 पर D5 पर इमेंस प्रेशर है, बहुत ज़्यादा प्रेशर है, तो यहाँ पर ऑलमोस्ट फोर्स है D4 press करना। जैसे ही आप D4 press करते हैं आप देखते हैं कि यह डायगोनल जो है ओपन हो जाता है। अब आने वाली कुछ चालों में अगर आप इस पॉन से इस पॉन पर हमला करेंगे तो ये नाइट पर जो सपोर्ट है वो कमजोर हो सकता है। आर्टेमीव ने खेला नाइट E4। आनंद ने यहाँ पर सोचा और आनंद ने अच्छी चाल खेली और ऑलमोस्ट मैं कहूँगा कि नेचुरल चाल भी है बिशप F5। अब इस मोमेंट पर आर्टेमीव व्लादिस्लाव ने एक प्लान लगाया आनंद का एक्सचेंज मारने का। आप चाहें तो यहाँ पर पॉज करके सोच सकते हैं। आर्टेमीव ने खेला A6, okay, B7 पर अटैक है। आनंद ने खेला यहाँ पर B6, और जैसे आनंद ने B6 खेला तो जब मैं देख रहा था उस समय तो मुझे लगा यार ये नाइट इंटू F6 आ रहा है, उसके बाद बिशप इंटू C6 आ रहा है, आनंद अपना एक्सचेंज क्यों दे रहे हैं? बट यही आनंद का प्लान था और यही अंतर है आनंद और हम में, क्योंकि वो समझ सकते हैं कि इस पोजीशन में किस तरह से एक्सचेंज दिया जा सकता है। Okay, knight into F6 check मारना होगा बिशप इंटू F6 और बिशप इंटू C6। Okay, आनंद ने एक्सेप्ट किया बिशप इंटू G5 और यहाँ पर bishop into E8, queen into 8। बिल्कुल क्लियरली आप देख लीजिए इस पोजीशन में आनंद जो है एक्सचेंज डाउन है। व्हाइट के पास आपको दिखेगा कि 1 2 3 4 5 6 पॉन है और 7 पॉन है सॉरी, और यहाँ पर आनंद के पास भी जो है आप देख सकते हैं 7 पॉन है, मतलब किसी तरह का पॉन का तो कोई एडवांटेज है नहीं यहाँ पर। फिर ऐसा क्या हुआ कि आनंद ने एक्सचेंज सेक्रीफाइस दे दिया।
दरअसल आने वाली चालों में जो होने वाला है वो बहुत खतरनाक है। यहाँ पर जो प्रेशर C2 पे बन रहा है वो आपको अभी समझ में आएगा। सबसे पहले तो आर्टेमीव ने खेला H4, आनंद ने खेला बिशप H6, और अब वो पोजीशन है, इस पोजीशन को आपको समझना होगा। पॉज करिए और सोचिए व्हाइट क्या खेलेगा। प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि आपको अगर आप कुछ नहीं करेंगे तो नेक्स्ट मूव में रुक C8 आएगा और उसके बाद आपके लिए C2 बचाना जो है वो बहुत प्रॉब्लम का काम हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पर चलते हैं कि फॉर एग्जाम्पल वाइट ने किंग H2 खेला, ठीक है, तो आप देखिए रुक C8 के बाद अब आपके लिए पॉन बचाना जो है आप इम्पॉसिबल है ऑलमोस्ट, और तो आप रुक C1 भी नहीं रख सकते हैं, एक्सचेंज वापस चला जाएगा और उसके बाद तो ब्लैक की पोजीशन अच्छी हो जाएगी। तो C3 only move आएगा और DC3 BC3, और आप देखिए रुक D8, queen almost trap है, जगह ही नहीं है, आपको नाइट D4 खेलना होगा और नाइट देना होगा। तो ये यहाँ पर जैसे ही इस पोजीशन पर व्लादिस्लाव पहुंचे उनको समझ में आया कि ये पोजीशन खेलना आसान काम नहीं है, इस पोजीशन को खेलना बिल्कुल आसान नहीं है यहाँ पर। अब यहाँ पर व्लादिस्लाव क्या करते, तो व्लादिस्लाव ने, अच्छा मान लीजिए कि यहाँ पर जो सही चालें हो सकती थी वो इस तरह से हो सकती थी कि E4 खेलते और इस स्ट्रक्चर पर खेलने की कोशिश करते, जो शायद प्रैक्टिकली उन्हें लग रहा हो कि दो बिशप है और अगर इस तरह की वीकनेसेस लेके खेलेंगे तो प्रॉब्लम होगी, और तो प्रॉब्लम तो होनी थी, पर ये डिसेंट था। E3 भी हो सकता था एक ऑप्शन, अल्टीमेटली E3 पे भी उसी तरह से वेरिएशन आता है, बट क्वीन C6 के बाद पोजीशन फिर डल होने लगती है। आप देखिए C2 पे बहुत प्रेशर है और ED4 इस तरह से अगर आप खेलेंगे तो बिशप C2 आ रहा है, तो आपका पीस भी वहाँ पे जा रहा है। तो इसीलिए ये सब सोचते हुए आर्टेमीव ने मजबूरन खेला C3। अब यहाँ के बाद आनंद किस तरह से मैच में हावी होते हैं वो देखने वाली है। यहाँ पर आनंद ने खेला पहले रुक C8, आप मार नहीं सकते हैं, आप देख सकते हैं C into D4 आप मारेंगे तो बिशप C2 आ रहा है और आपका एक पीस चला जाएगा। ओके, तो रुक C8 पर जवाब दिया यहाँ पर नाइट D2, तो अपने नाइट को पहले हटाया, नाइट को इम्प्रूव किया। अब इस पूरी पोजीशन में अगर आप कंपेयर करेंगे तो व्हाइट का प्रॉब्लम क्या है? व्हाइट का प्रॉब्लम है कि वो एक्सचेंज अब तो है, लेकिन ये रुक खेल ही नहीं रहा है। ये रुक है तो सही बट अपने ही पॉन को अटैक कर रहा है, मतलब अटैक मतलब कि अपनी पॉन ही उसका रास्ता रोके हुई है। नाइट के लिए सही प्लेसमेंट्स नहीं है, क्वीन भी अपने घर पर बैठा है, जबकि आनंद के ये दो बिशप, ये दो पॉन्स, ये रुक और क्वीन कभी भी एक्टिवेट होगा। आनंद के मोहरे बहुत ही अग्रेसिव खेल रहे हैं, उसकी वजह से स्पेस बोर्ड पर बहुत अच्छा गेन है और जगह नहीं है व्हाइट के पास खेलने के लिए। तो व्हाइट को मजबूरन यहाँ पर, अब ब्लैक ने अगला मूव खेला, जैसे नाइट D2 हटाया E4, अब नेक्स्ट मूव है E3 threat है। ओके, उन्होंने खेला यहाँ पर नाइट F1, night को हटाया तो एक और मोहरा और अंदर जा रहा है। अभी भी आप देख सकते हैं सारे मोहरे अंदर हैं। ओके, आनंद ने यहाँ पे सबसे पहले तो DC3 BC3 का मतलब फ्यूचर में कभी भी आप इस पॉन को मार लेंगे। साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि A6 का पॉन भी अगर ये रुक कभी भी हटेगा तो वीक पड़ेगा, तो A6 का पॉन जाएगा, C3 का पॉन जाएगा, तो आनंद के पास A7 और B6 पर दो पास्ट पॉन खड़े हो जाएंगे और ये जो दो बिशप हैं H6 और F5 पर, अब ये पूरे बोर्ड में घूमने घूमने वाले हैं। जैसे जैसे पॉन्स कम होते जाएंगे बोर्ड पर बिशप का प्रभाव बढ़ता जाएगा।
उन्होंने खेला यहाँ पर, आनंद ने खेला अगली चाल, रुक c3 मारने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, खेला e3। इसके बाद तो गेम ऐसा लगने लगा कि फिर मैंने बोला कि अभी तो ये गेम छोड़ना ही नहीं है, इंटरेस्टिंग ही होता जा रहा था। आखिरी ट्रिक आप कह सकते हैं, पर मुझे नहीं लगता कि इसका कोई मतलब था। यहाँ पर मैं जरूर कहूँगा कि f3 खेलना चाहिए था, और भले पोजीशन थोड़ी सी ख़राब लग रही है लेकिन पोजीशन बंद रहेगी तो आनंद के बिशप इतने डेंजर नहीं होंगे। लेकिन जो गलती की आर्टेमीव व्लादिस्लाव ने, उन्होंने खेला क्वीन a4, और मुझे नहीं लगता कि कोई भी खिलाड़ी यहाँ पर क्वीन इंटू a4 exchange करेगा, क्योंकि अगर ऐसा करेंगे तो वाइट गेम में वापस आ जाएगा। तो यहाँ पर क्वीन a4 खेला तो आनंद ने तुरंत फायदा उठाया, क्योंकि अब आप देख सकते हैं ये जो बिशप है और ये जो दोनों बिशप हैं, ये कभी ना कभी जो है वो लोकेट किस तरफ होने चाहिए, आप कह सकते हैं किंग के टुवर्ड्स, इस डायरेक्शन में लोकेट होने चाहिए। तो वैसे भी इसको अपन को ठीक करना है, तो आनंद ने फायदा उठाया बिशप d7। अब ये जो बिशप है जब जरूरत पड़ेगी तो बिशप c6 पर बैठेगा, और बैठा था। <laughs> उन्होंने खेला क्वीन d4, okay. तो आनंद ने सबसे पहले तो E into f2 मारा, ताकि एक और वीकनेस जो है आप देखिए कि पॉन स्ट्रक्चर को डैमेज करना और किंग के आसपास डार्क स्क्वायर की वीकनेस बढ़ाना, क्योंकि हमारे पास क्या है आप देख सकते हैं बिशप का कॉम्बिनेशन है, बिशप और क्वीन का कॉम्बिनेशन, ओके। तो because E3 square defended है अभी नाइट से, तो उन्होंने क्वीन f2 खेला। अच्छा, यहाँ पे किंग f2 actually मार भी नहीं सकते, अगर आप किंग f2 मारेंगे तो बिशप f8 के बाद आप देखिए बिशप c5 का थ्रेट है। अगर आप e3 वगैरह कुछ भी करेंगे यहाँ पर तो बिशप g7 वापस, और आप वो पीछे c3 का पॉन मर के आपका एक एक्सचेंज वापस चला जाएगा और पोजीशन तो खराब हो ही चुकी है। खैर, तो उन्होंने खेला यहाँ पर क्वीन इंटू f2। तो आनंद ने सबसे पहले अभी एक पॉन ले लिया, रुक इंटू c3। तो अब आप देखिए आनंद के पास है 5 पॉन, और अभी जाके एक पॉन अप हुए हैं इतनी देर से जब से एक्सचेंज दिया है, अब जाके पॉन अप हुए हैं, और सिर्फ पॉन अप नहीं हुए हैं, अब यहाँ पर आने वाले समय में g3 की पॉन, a6 की पॉन, e2 की पॉन, इन पर भी नज़र रहेगी। और ये जो दो बिशप खेल रहे हैं, मुझे लगता है कि इस बोर्ड पर व्हाइट के दोनों रुक भी वैसा नहीं खेल रहे जैसे आनंद के दोनों बिशप खेल रहे हैं। उन्होंने खेला रुक a d1, क्योंकि वैसे भी ये रुक यहाँ कुछ कर नहीं रहा था। अगर आप ये वाला रुक हटाते हैं तो बिशप c6 के बाद आप देखिए आप e4 नहीं चल सकते हैं, तो ये मैच ही खत्म हो जाएगा, बहुत डेंजर हो जाएगा, क्योंकि रुक अगर, इसलिए रुक को e1 पर रखना जो है बेहद ज़रूरी है यहाँ पर, ओके। तो यहाँ पर जवाब दिया उन्होंने, जो बेहद जल्दी यहाँ पर मैच खत्म हुआ है। यहाँ पर मैच जो है जल्दी ही से ही खत्म हुआ है। उन्होंने खेला है क्वीन f4। सबसे पहले तो आया रुक a d1, और रुक a d1 के बाद यहाँ पर चाल आई bishop f8, okay, queen f4। तो आनंद ने खेला बिशप b5। अब a6 पर नजर है, वाई किंग h2 पर, तो अभी आनंद ने खेला बिशप इंटू a6, एक पॉन और चला गया, आना पड़ा रुक a1, bishop b7। आप देखिए कि अब अगली चाल में क्वीन c6 आ रहा है, क्वीन इंटू a7, और आनंद ने खेला क्वीन c6। अब आप देखिए कि यहाँ पर आपके लिए मेट बचाना मुश्किल है, तो यहाँ पर उन्होंने मेट बचाई, मेट बचाने की कोशिश की यहाँ पर, और अब आप देखिए मेट बचाने के लिए एक ही तरीका है, नाइट E3 खेलना होगा यहाँ पर। जैसे ही नाइट E3 खेला, अब आप देखिए कि सिर्फ नाइट बचा रहे हैं, यहाँ पर रुक इंटू E3 नहीं मार सकते आप क्योंकि रुक इंटू B7 आ जाएगा। ओके, तो उन्होंने यहाँ पर क्या खेला, जैसे उन्होंने नाइट E3 आए तो आनंद ने बहुत ही अच्छा मूव खेला, बिशप D6। इसके बाद आप देखिए कि मैच कैसे खत्म हो रहा है। अब आपको नाइट को सपोर्ट लगाने के लिए आप क्वीन F2 भी नहीं जा सकते क्योंकि अब रुक इंटू E3 आ जाएगा और उसके बाद बिशप इंटू G3 आ रहा है, तो इसके बाद रुक इंटू B7 काम नहीं करेगा। ओके, तो उन्होंने यहाँ पर मजबूरन खेला क्वीन D4, आनंद ने खेला रुक इंटू E3 क्योंकि अब G3 पर अटैक है। उन्होंने खेला rook B7 but bishop G3, king G1 गए और क्वीन इंटू B7। आप रुक इंटू E3 नहीं मार सकते हैं क्वीन इंटू E3 क्योंकि बिशप इंटू E1 आ रहा है, क्लियर लॉस है। उनको खेलना पड़ा यहाँ पर, उन्होंने खेला यहाँ पर queen D8 check, king G7, queen D4 but rook E5 और गेम ओवर। बहुत शानदार जीत Viswanathan Anand की और इस जीत के साथ आनंद आ गए हैं बढ़त पर। तो देखते रहिए दोस्तों चेसबेस इंडिया के हमारे वीडियोस और ग्रैंड chess टूर पर हमारी नजर बनी रहेगी। Viswanathan Anand जी को बहुत बहुत बधाई, उम्मीद है कि इस टूर्नामेंट में वो बेहद शानदार करेंगे। देखते रहिए chess base India. Chess base India से मैं niklesh जैन, जय हिंद।